हलो एंड वेलकम तो स्पाइस बॉक्स एंड कुकिंग आज मैं शेयर कर रही हूँ आलू दही के कबाब की रेसिपी आलू दही के कबाब एक परफेक्ट स्नैक रेसिपी है और इसे हम बहुत ही आसानी से घर पर बना कर त्यार कर सकते हैं इसके लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू चार मीडियम साइज के बेशन दो बड़े चम्मच हंग कर्ड या गाढ़ा दही आधा कप हरी मिर्च एक बारी कटा हुआ प्याज एक बारी कटा हुआ काली मिर्च का पाउडर एक चौथाई चम्मच अद्रक लैसुन का पेस्ट नमक अपने टेस्ट के अकौर्डिंग ले अमचूर या मैंगो पाउडर एक चम्मच हल्जी पाउडर एक पाथाई चम्मच तेल डीप फ्राइए करने के लिए और ब्रैट क्रम्स कबाब को कोट करने के लिए एक बोल में हम लेते हैं हां कर्ड और बेशन इसमें कटी पाउडर, अमचूर पाउडर, थोड़ा सा नमक, अद्रक लहसुन का पेस्ट और उबले हुए आलमों को इस तरह से हाथ से मैश करके मिला लेते हैं, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अज़स्ट कर लें, हल्दी पाउडर, और कटा हुआ प्याज, अब हम इन सारे इंग्रेडियंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, और इसका एक एवन सा मिक्स्चर बना लेते हैं, सारे इंग्रेडियंट्स अच्छी तरह से मिल गए हैं, अब हम इस मिक्स्चर के कबाब बना सकते हैं, अथेलियों पर थोड़ा सा तील लगा करके हम इस मिक्सचर के कबाब बनाना शुरू कर देते हैं इसे अपनी मन पसंद किसी भी शेप में आप रोल कर लें क्राइक पापयाएं कोटे लें और करेंगे जिसी worship झीचो का सब्सक्राइब को अधना के विरयाएं अब एक कड़ाई में तील गर्म कर लेते हैं फ्राइब करनी लिए तैल हमें इतना रखना है कि कबाब अच्छी तरह से बूप जायाएं जब हम फ्राइब करें तील को हम अच्छा तेज गरम होने देते हैं और गरम होने पर हम इसमें कबाब को फ्राइ होने के लिए डाल देते हैं इसे इस्टर कर लेते हैं इन्हें हम पलट लेंगे जब यह तरफ से सीख जाता है आप देख सकते हैं यह अच्छा गोल्दन ब्राउन होने लगा है इसे चारों तरफ से सेर यहज़ित हैं इसी तरह से हम बागी के कबाब भी तर्यार कर लेंगे अब ये आलू और दही के कबाब बिल्कुल तयार हैं इन्हें हम अपने पसंद की चटनी या कैचप के साथ में चाय के साथ सर्फ कर सकते हैं थैंक्स पर वाचिंग तो ये थी आलू दही के कबाब बनाने की आसान सी रेसिपी I hope you liked it अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो please leave a thumbs up, share this recipe and subscribe this channel for more such videos Thanks a lot